बच्चों, पिछले अध्याय में आपने पढ़ा समाकलन, समाकलन के बाद आपने पढ़ा कठिन समाकलन। इस अध्याय में हम पढ़ने वाले हैं निश्चित समाकलन, जहां पर किसी फलन का समाकलन ज्ञात करने के बाद उसमें सीमा अप्लाई करेंगे। जैसे कि integration a to b f of x d x equal to, यदि इस सामान्य फलन का समाकलन कैपिटल एफ ऑफ एक्स हो तो इसे हम लिखेंगे capital F of x limit a to b, कुछ इस तरीके से। और आगे हम इस प्रकार के प्रश्नों को सरल करेंगे। समाकलन के मूलभूत प्रमेय का उपयोग करके भी हम प्रश्नों को सरल करेंगे और हम देखेंगे कि निश्चित समाकलन में प्रतिस्थापन विधि का उपयोग किस प्रकार किया जाता है और सीमा किस प्रकार परिवर्तित होती है और फिर दिए गए फलन का समाकलन हम ज्ञात करते हैं। और हम खंडशः समाकलन का भी उपयोग करेंगे। साथ में निश्चित समाकलन के अलग-अलग प्रगुणों का इस्तेमाल करके हम विभिन्न प्रकार के फलनों का समाकलन ज्ञात करेंगे, जहां पर सिर्फ समाकलन के प्रगुणों का इस्तेमाल करके हम प्रश्नों को सरल कर पाएंगे। आइए आगे देखते हैं। प्रश्न दिया गया है कि योग सीमा के रूप में निश्चित समाकलन की परिभाषा से निम्नलिखित निश्चित समाकलों के मान ज्ञात कीजिए। इसमें पहला प्रश्न है integration a to b e का पावर x dx, इसका हमें समाकलन ज्ञात करना है लेकिन योग सीमा के रूप में। तो इसे सरल करने के पहले आपको यह पता होना चाहिए कि हम integration a to b f of x d x को योग सीमा के रूप में कैसे लिखते हैं। इसके लिए हम लिखते हैं limit h tends to zero into h into f of a plus f of a plus h plus f of a plus two h. इस तरीके से आगे भी पद होते हैं और अंत वाले पद को लिखते हैं f of a plus n minus one into h, bracket close this. तो यहां पर इस सूत्र का उपयोग करके हम integration a to b e का पावर x dx को सरल करेंगे। तो लिखते हैं limit h tends to zero h f of a, तो f फलन है यहाँ पर x के स्थान पर हमें a लिखना है, यहाँ पर e का पावर x है तो आपको मिल जाएगा e का power a plus f of a plus h, तो x के स्थान पर आपको a plus h लिखना है, तो आप लिखेंगे a plus h, फिर e का power a plus two h। इस तरीके से आगे भी आपको पद मिलेंगे और आप अंत में लिखेंगे e का power a plus n minus one into h, फिर ये ब्रैकेट क्लोज। अब यदि आप ध्यान दें तो प्रत्येक पद में e का पावर a है, तो यदि आप e का पावर a को उभयनिष्ठ निकाल लें, limit h tends to zero h into e का पावर a, यहाँ पे आपको मिलेगा एक, यहाँ आपको मिलेगा e का पावर h, यहाँ पे आपको मिलेगा e का पावर टू एच। इस तरीके से e का power n minus one into h ये आपको मिल जाएगा। अब यदि इसे आप ध्यान दें तो ये गुणोत्तर श्रेणी है, वन में मल्टीप्लाई करेंगे e का पावर h तो e का पावर h मिलेगा, फिर इसमें e का पावर h multiply करेंगे तो e का पावर टू एच मिलेगा। तो गुणोत्तर श्रेणी के n पदों का योगफल आपको पता है a इंटू are का power n minus one upon r minus one से इस सूत्र का उपयोग करेंगे और इसका हम योग लिखेंगे। तो ये limit h tends to zero h into a का ई का पावर a, a यहाँ पर एक है, आर का पावर n मतलब ई का पावर h और इसका पावर है n minus one upon r minus one, R का मतलब है ई का पावर h minus one. आगे सरल करेंगे तो आपको मिल जाएगा limit h tends to zero h e का पावर a, ई का power n h minus one upon e का पावर h minus one. अब इसे हम दो अलग अलग लिमिट के मल्टीप्लिकेशन के फॉर्म में लिखेंगे। Limit h tends to zero e का पावर a अर्थात ये वाला पद और e का power n h minus one, ये एक लिमिट, और दूसरा limit limit h tends to zero h upon e का पावर h minus one, ये वाला पद। ये दो अलग अलग पद हमें मिल गए, जहां पर n इंटू एच ये आपको मिल जाएगा b minus ए। तो आगे सरल करते हैं। तो ये जो पद है e का पावर a, ये तो h से स्वतंत्र पद है अर्थात अचर पद है। अब यदि आप h apply करेंगे h zero तो e का power h tends to zero, लेकिन यहाँ पर nh जो है वो b minus ए के बराबर है, तो हम यहाँ पर इसे लिख देंगे e का power b minus a minus one और फिर limit h tends to zero h upon e का पावर h minus one.
ई का पावर एच, आपने ई का पावर एक्स का एक्सपेंशन पढ़ा होगा, ई का पावर एक्स इक्वल टू होता है one plus x plus x square upon factorial two plus x cube upon factorial three, इस तरीके से अनंत पद तक जाता है। तो ये ई का पावर ए, फिर ई का power b minus a minus one और फिर limit h tends to zero h upon e का पावर एच अर्थात one plus h plus h square upon factorial two plus h cube upon factorial three and so on, और लास्ट में आपको मिल जाएगा ये माइनस वन। तो ये प्लस वन और ये माइनस वन कैंसिल हो जाएगा। ये ई का पावर ए, फिर ई का power b minus a minus one और फिर limit h tends to zero. अंश में एक एच है और हर के सभी पदों से यदि आप एच को उभयनिष्ठ निकाल लें मिल जाएगा एक धन एच बटे फैक्टोरियल दो, एच का वर्ग बटे वर्ग फैक्टोरियल तीन, इस तरीके से आगे पद होंगे। ये और ये कैंसिल हो जाएगा और जब आप लिमिट लगाएंगे तो एच जीरो, ये वाला पद जीरो, ये वाला पूरे पद आगे के पद हमें जीरो मिल जाएगा। ये लिमिट के बाद जो पद है उसका मान आपको मिल जाएगा एक। तो इस प्रकार हमें मिल रहा है ई का पावर ए इंटू ई का power b minus a minus one into one करेंगे तो आपको अल्टीमेटली वही मिल जाएगा। तो इस प्रकार हमें यह मिल रहा है integration sign a to b e का power x d x equal to e का पावर ए इंटू ई का power b minus a minus one. ये वह मान है जो कि हमें निकालने के लिए कहा गया था। दूसरा प्रश्न है कि फिर से योग सीमा के रूप में निश्चित समाकलन की परिभाषा से दिए गए निश्चित समाकलन का मान ज्ञात कीजिए। इसमें दूसरा प्रश्न दिया गया था कि integration from two to five x square plus three d x, इसे हमें सॉल्व करना है योग सीमा के रूप में निश्चित समाकलन की परिभाषा से, इसे हमें सरल करना है। तो यहां पर यदि देखा जाए तो फलन जो है एफ ऑफ एक्स ये है एक्स स्क्वायर प्लस थ्री, मान लेते हैं कि ये एक है। लोअर लिमिट टू है, अपर लिमिट है फाइव, और जैसा कि आप जानते हैं कि n into h equal to होता है b minus ए, तो five minus two that is three. इसका मतलब ये कि n into H का मान हमें मिल गया है तीन, ये समीकरण दो। अब हमें एफ ऑफ ए का मान चाहिए होगा। एफ ऑफ ए, ए का मतलब है दो, यहां पर रख दीजिए दो का वर्ग धन तीन मिल जाएगा सात। फिर f of a plus h, अर्थात f of two plus h solve करेंगे तो मिल जाएगा टू प्लस एच का स्क्वायर प्लस थ्री। इसी प्रकार f of two a plus h, तो इसे लिख सकते हैं आप f of a plus two h equal to f of two plus two h, तो ये आपको मिल जाएगा टू प्लस टू एच का होल स्क्वायर प्लस थ्री। इस तरीके से आगे भी हमें पद मिलते जाएंगे और अंत वाला पद हमें मिल जाएगा f of a plus n minus one into h equal to f of two plus n minus one into h, या फिर सॉल्व करने पर मिल जाएगा two plus n minus one into h का स्क्वायर प्लस थ्री। तो अब योग सीमा के रूप में निश्चित समाकलन की परिभाषा से हम क्या लिखेंगे, limit from a to b f of x dx equal to limit h tends to zero h into f of a plus f of h plus f of a plus two h. इसी प्रकार f of a plus n minus one into h. मान लेते हैं कि ये समीकरण तीन है, तो हमें जितने मान प्राप्त हुए हैं उन सबको यहाँ पर रख देंगे। तो लिखेंगे कि उक्त मानों को रखने पर limit from two to five x square plus three d x equal to limit h tends to zero h into two square plus three, ये पहला मान। फिर दूसरा मान टू प्लस एच का स्क्वायर प्लस थ्री, ये दूसरा मान। फिर टू प्लस टू एच का होल स्क्वायर प्लस थ्री, ये तीसरा मान। इसी प्रकार से आगे भी हमें पद प्राप्त होंगे और ये मिल जाएगा अंतिम पद two plus n minus one into h का स्क्वायर प्लस थ्री। यदि आप यहाँ पर ध्यान दें तो आप देखेंगे three plus three plus three ये एन टाइम्स है, एन बार है। तो आगे इसे हम ऐड करेंगे, integration from two to five x square plus three dx equal to limit h tends to zero h into three plus three plus three, ये है एन बार। इसके बाद four plus h square plus two into two into h, इस पद का वर्ग करेंगे। उसी प्रकार इस पद का वर्ग करेंगे तो आपको मिल जाएगा four plus four h square plus two into two into two h. इस तरीके से आगे भी पद मिलेंगे। और four plus n minus one into h का square plus two into two into n minus one into h, ये है limit h tends to zero into h. Three को यदि आप एन टाइम्स ऐड करेंगे तो मिल जाएगा थ्री एन। इसी प्रकार देखिए यहाँ पर है फोर, यहाँ पर है फोर, यहाँ पर है फोर, इस तरीके से फोर प्लस फोर प्लस फोर ये एन माइनस वन बार आएगा। इसके बाद एच स्क्वायर वाला पद है, देखिए ये एच स्क्वायर, यहाँ पर एच स्क्वायर, यहाँ पर ये अभी आगे एच स्क्वायर वाला पद आएगा, तो एच स्क्वायर इंटू मिल जाएगा one square plus two square plus three square. इस तरीके से ये एन माइनस वन का स्क्वायर तक आपको पद मिल जाएगा। फिर plus four h, two into two into h four h, इस तरीके से यहाँ पर भी आपको आगे मिल रहा है। तो ये फोर एच को यदि आप उभयनिष्ठ निकाल लें तो मिल जाएगा one plus two plus three, ये भी जाएगा up to n minus one times. फिर आगे हम लिखेंगे limit h tends to zero h into three n plus four into n minus one plus h square n minus one into n into two n minus one upon six plus four h into n minus one into n upon two. तो जैसा कि आप जानते हैं कि सिग्मा एन स्क्वायर अर्थात वन का स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर, इस तरीके से यदि एन का स्क्वायर मिले तो हम इसे लिखते हैं सिग्मा एन स्क्वायर। तो ये आपको मिलता है n into n plus one into two n plus one upon six. यहाँ पर पदों की संख्या एन ना होकर के एन माइनस वन है, ये एन माइनस वन है। तो इस तरीके से इसको जब सॉल्व करेंगे तो आपको अल्टीमेटली ये वाला पद मिल जाएगा, ये कंप्लीट ये वाला पद।
और one plus two plus three यदि आप इसे एन टाइम्स ऐड करते हैं तो इसको लिखते हैं सिग्मा एन, और ये होता है n into n plus one by two. तो यहाँ पर भी पदों की संख्या जो है एन माइनस वन है, एन से एक कम है, तो एन के स्थान पर आप एन माइनस वन रख करके सॉल्व करेंगे तो अल्टीमेटली आपको फिर ये वाला पद मिल जाएगा। तो ये आगे हमें मिल रहा है limit h tends to zero h into three n plus four into n minus one plus h square n minus one into n into two n minus one upon six plus two h n n minus one, दो दूनी चार, तो यहाँ से दो आ जाएगा, ये एच और एन और ये एन माइनस वन। अब आगे limit h tends to zero, h को अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो मिल जाएगा three into n into h, फिर four n h minus four h, ये वाला पद, उसके बाद में एच एन माइनस एच, फिर ये एन एच और फिर two n h minus h upon six, फिर टू एन एच और फिर एन एच माइनस एच। यहां पर ये जो एच स्क्वायर है इसको हमने एक बार इस वाले ब्रैकेट में मल्टीप्लाई किया है, फिर एक बार यहां पर मल्टीप्लाई किया है, और ये वाला जो एच है उसको हमने यहां पर मल्टीप्लाई किया है। इसी तरीके से ये टू एन एच तो हो गया, लेकिन ये एच जो है इसके अंदर मल्टीप्लाई होगा तो ये आ जाएगा एन एच माइनस एच। और जैसा कि थोड़ी देर पहले हमने देखा था कि n into h equal to three, ये वैल्यू हम यहाँ पर पुट कर देते हैं। तो limit h tends to zero, तो ये आपको मिल जाएगा three into three plus four into three minus four h plus n h, तो ये three minus h into three और फिर three into two six minus h upon six plus two into n h three और फिर ये थ्री माइनस एच, चूंकि N H equal to three है। सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा limit h tends to zero nine plus twelve minus four h plus three minus h और ये six minus h upon two, तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, तो ये आ जाएगा दो। और इन दोनों को सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा तीन, तीन दूनी छः तिया अट्ठारह और ये छः एच। अब यदि इसमें आप लिमिट अप्लाई कर दें, एच इक्वल टू जीरो कर दें, तो ये वाला पद शून्य हो जाएगा, ये पूरा पद शून्य हो जाएगा और ये पद शून्य हो जाएगा। तो ये नौ धन बारह, ये पद, ये पद, यहाँ पर तीन और छह का गुणा होगा, मिल जाएगा अट्ठारह, अट्ठारह बटे दो तो आ जाएगा नौ।
और फिर अट्ठारह। तो नौ, बारह, नौ और अट्ठारह जोड़ेंगे तो मिल जाएगा अड़तालीस। तो इस तरीके से हमें मिल रहा है integration from two to five x square plus three d x equal to forty eight और यही हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया था।